अब इस वीडियो को टाइम सेव करने के लिए मैंने नंबर लाइन पहले से द्रोव कर ली अब आप देखके लिए 3.765 यह जो है यह किस के बीच में आएगा यह नंबर एक मस्ट पे बिट्वीन 3 और 4 क्योंकि 3.7 जैसे मैं 3 और 4 की expansion करूं तो क्या आएगा 3.1, 2, 3, 4 तो 3.7 something वो इन दोनों के बीच में आएगा तो हमने यहां नंबर लाइन पे 3 और 4 ड्रोव कर लिया Now 3 और 4 तो यहां 3 means 3.0, this is 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, 3.7, 3.8, 3.9 and 4. 4 means 4.0 Now number क्या था 3.765, 76, 76 किसके बीच में आएगा? 77 और 78 क्योंकि 76 है, तो 76 अभी आगे पीछे वाले numbers को आप ignore करो तो 76 जो है वो किसके बीच में आता है? 70 और 80 के बीच में, तो 70 का मतलब 7 और 80 का मतलब 8 तो 3.7 और 3.8 के बीच में यह number आएगा अब हम इसको expand करेंगे, मतलब खुला करके दिखाएंगे, जिसे लेंस लगाते हैं तो चीज़ें बड़ी हो जाती हैं वैसे हमने इनको बड़ा करना है, यानि के इनके बीच में भी तो numbers होंगे न, 3.71, 3.72, 3.7 तो उसको हम expand करके दिखाएंगे तो next हम number line draw करेंगे, this is 3.7 और 3.8 के बीच में, जो पहली वाली हमने ले थी, 3 और 4 उसके बीच में हमने कहा कि 3.7 और 3.8 के बीच में यह number लाई करता है तो अब 3.7 और 3.8 को expand कर लिया, बड़ा कर लिया, 3.71, 3.72, 3.73, 3.74, 3.75 इस तरह से हमने लिखते हुए 3.79 और 3.8 हो गया, अब number क्या था? 3.765 यही number था, देखिए, यह जो number है, अब इसको देखिए, 765, तो 76, 76 और 77 के बीच में कहीं आएगा, जब हम इसको expand करेंगे, देखिए, जब हम इसकी further expansion लेंगे, तो हो क्या आएगी, 3.761, 762, 763, 764, 765, तो यह number यहां कहीं आएगा, अब हम इनको further बड़ा करके दिख दिखाएंगे, expand करेंगे, तो एक number line order कर वे हैं, number था 3.765, तो अब 3.76 और 3.77, 3.76, 3.77, this is 3.761, 3.762, मैंने उपर नीचे इसलिए लिखा है, कि होच पोच नो हो जाए, इकठा हो जाएगा, तो आपको समझ नहीं आएगा, this point is 3.763, 3.764, this is 3.765, which is required number, then 3.77, 766, 767, 768, 769, and this is 3.77, तो this is the number which we want to locate on the number line, this is what we have done, यह हमारा required number हमें number line पे मिल गया, किसके बीच में 3.76 और 3.77 के बीच में मिला, इसी तरह से कोई भी number हो, जैसे यह number लिखा है मैंने, 2.256, इसको भी हाप number line पे अराम से देख सकते हैं, कैसे मिलेगा यह, 2 और 3 के बीच में, then आप 2 और 3 को expand करेंगे, तो 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6 होगा, अब यह जो 2.56 है, 2.56, वो यहां कहीं आएगा, 2.5 और 2.6 के बीच में, आप further इनको फिर से करेंगे, तो यह, this is 2.251, 2.252, इस तरहां से करते करते आपको 2.256 expansion में मिल जाएगा, एनी number, you can visualize it on the number line, so students, this is all about exercise 1.4, इसमें सरफ visualize ही करना था, तो एनी number, it can be seen on the number line, I hope you have got it, thank you students, thank you so much.